Hello traders, welcome back to the channel. मेरा नाम है विशाल और आप देख रहे हैं Nifty and Banknifty short term view. दोस्तों, लास्ट वीडियो में मैंने शेयर किया था when Nifty was around 24,350, 24,330, मैंने क्लियरली बोला था कि जो Nifty का ट्रेंड है वो काफी फ्लैटिश है, यानी कि मोमेंटम नहीं है, neither the trend is up neither the trend is down, और एक सपोर्ट बैंड के पास ट्रेड कर रहा था Nifty future which was 24,219 and 24,138। ठीक है, सो मैंने क्लियरली बोला था यहाँ से अगर बाउंस बैक आता है और 24,400 के ऊपर सस्टेन करता है Nifty, then there could be a possibility of Nifty rally कर सकता है ऊपर 100 से 200 पॉइंट में भी, 250 पॉइंट तक भी। ठीक है, तो हम लोग ने देखा है कि 24,000 के 24,400 के जैसे ही ऊपर गया, हमने देखा Nifty futures has tested almost close to 24,670, 680। ठीक है, so so far the view in Nifty has been successful. Now overall trend ऊपर है, there is no negative divergence which is visible in the hourly charts और even in two hourly charts. Hourly charts में भी ज्यादा कुछ नेगेटिव डाइवर्जेंस विजिबल नहीं है। थोड़ा सा हाँ आपको एक छोटा सा यहाँ पे डिप इसके लिए दिख रहा है because, uh, we are currently trading at 161.80% Fibonacci extension. तो हालांकि ये रेजिस्टेंस देगा, ये जब रैली चल रही थी देखिए यहाँ पे भी 127.20 पे एक छोटा सा डिप आया और फिर वापस रैली ने कंटिन्यू किया। सो सो फार सो गुड, कोई ज्यादा ऐसा डेंजर जैसा साइन नहीं दिखा रहा है। I think overall rally continue करना चाहिए ऊपर की तरफ, but yes it will have to surpass the recent high जो फ्राइडे को, अ, जो सॉरी कल बना है। और अगर बिफोर गोइंग अप, कभी कभार ऐसा होता है कि एक एंटायर रैली में कंटिन्यूसली प्राइस ऊपर नहीं जाता, एक छोटा सा डिप आ सकता है एंड देन ऊपर जाता है। इफ दैट थिंग हैपन्स तो हमको पता होना चाहिए कि इंपॉर्टेंट सपोर्ट कहाँ पे। मेरे हिसाब से जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है Nifty का, it is around, uh, 24,500. Yes, there will be smaller supports and visible, but एक मीनिंगफुल सपोर्ट मैं बोलूंगा जो कि प्रीवियस हाई होगा आवरली और टू आवरली चार्ट्स में, वो ये वाला हाई होगा which is around 24,500 to 24,510। तो ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, Banknifty में देखते हैं। Banknifty में अगर आपको याद होगा तो आई थिंक Banknifty वो टाइम पे समवेयर ओवर ईयर ट्रेड कर रही थी और मैंने क्लियरली बोला था कि अगर 52,300 के नीचे अगर ट्रेड करता है, specially below this low, then we will be correcting on the down side, not a crash but just a healthy correction और अ प्रॉफिट बुकिंग। और ये भी मैंने बोला था कि जो नेक्स्ट सपोर्ट होगा वो होगा 51,880 या 51,900। तो yes, we can see that Bank Nifty has tested almost 51,870, बट वो 10 पॉइंट का इतना कुछ वैल्यू नहीं है। और ये जो 161.8, 127.20% एक्सटेंशन ने बहुत ही अच्छा सपोर्ट प्रोवाइड किया मार्केट को। बट इनिशियल पुल बैक जो यहाँ पे हुआ है, इस इनिशियल पुल बैक के बाद we are in a zone, we are consolidating. Even in the daily time frame chart we can see consolidation, यानी कि फर्स्ट कैंडल यहाँ पे जो है वो है हैमर, उसके बाद इन्वर्टेड हैमर, फिर एक स्पिनिंग टॉप, फिर वापस एक spinning top. So there is no momentum whatsoever, there is completely consolidation which is visible. मेरे हिसाब से जो स्ट्रॉन्ग मोमेंटम दिखाई देगा प्राइस में, वो मेरे हिसाब से इस लेवल के ऊपर होगा। I think this level is somewhere around 52,885, 52,900. But again आपको ये भी ध्यान रखना है कि यहाँ पे एक गैप है। ऑलराइट, सो इन केस अगर कोई bank nifty में ट्रेड uh, करने का सोच रहा है, so you will have to keep these levels in your mind. It is not going to be easy, specially जो लोग कॉल ऑप्शंस बाय करना चाहते हैं ब्रेकआउट के ऊपर, उनको बहुत ही ध्यान से ट्रेड करना पड़ेगा, बिकॉज इन केस रेजिस्टेंस या जो गैप है जो रेजिस्टेंस के तरह ही शायद से एक्ट कर सकता है, if that comes into play then आपका ऑप्शन प्रीमियम में डीके आपको दिखाई दे सकता है। दूसरी चीज ये भी मैं बोलूंगा कि अभी आने वाले टाइम पे आई थिंक आज 17 तारीख है, 23 तारीख को बजट है, so be very very careful in your trades, not just in index but also in stocks, specially if you are trading in index. आपको पता है आजकल स्पाइक्स बहुत ही जोर से आ रहे हैं, तो आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। तो मैंने इंपॉर्टेंट जो लेवल्स है मेरी तरह से शेयर कर दिया है। आई होप ये वीडियो आपको जरूर हेल्प करेगा to understand how markets are going to move in the next 1 week. इसके बीच में अगर कोई मुझे अपडेट मिला चार्ट्स के ऊपर तो मैं जरूर आपके साथ शेयर करूंगा। Please let me know with your comments below, did you find this video useful और not. Thank you. Trade less, trade wisely.